दोस्तों, पहले तो मैं आप सभी से माफ़ी मांगता हूं कि अभी कुछ समय पहले जो मैंने कल के लिए एक वीडियो अपलोड किया था intraday का, उसमें किसी कारणवश आवाज़ नहीं आई, यानी वॉइस सुनाई नहीं दे रही थी। मुझे भी नहीं पता कि वो वॉइस कहाँ चली गई, क्यों रिकॉर्ड नहीं हुई। तो दोस्तों, आप सभी से मैं फिर से माफ़ी मांगता हूँ कि आपको जो असुविधा हुई, आपको वीडियो नहीं समझ में आया हो कि कल हमें किस में ट्रेड करनी चाहिए और क्या स्ट्रेटजी रहेगी कल के लिए हमारी intraday की, तो आप फिर से इस वीडियो को देख लीजिए, आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस वीडियो को और स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। आज का हमारा intraday का स्टॉक था दोस्तों इंडिको। आपको इसे बाय करना था चार सौ इक्यानवे पर और पहला टारगेट चार सौ पंचानवे का। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस स्टॉक ने हाई मारा चार सौ पिचासी का। इस तरीके से इस स्टॉक में आपको बाय करने का मौका नहीं मिला होगा, क्योंकि मैंने बाय करने के लिए बोला था चार सौ इक्यानवे पर, लेकिन इसमें आपको शॉर्ट सेल करने का बहुत ही अच्छा मौका मिला होगा। इसे मैंने शॉर्ट सेल करने के लिए बोला था चार सौ चौरासी पर और पहला टारगेट 480, दूसरा टारगेट 477। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इसने लो मारा चार सौ उनहत्तर पॉइंट पाँच का। इस तरीके से इस स्टॉक ने अपने शॉर्ट सेल के पहले टारगेट को और उसके बाद दूसरे टारगेट को और उसके बाद भी ये काफ़ी नीचे तक गया। तो उम्मीद है कि आप सभी ने इसमें बहुत ही अच्छा प्रॉफिट बुक किया होगा। तो चलिए दोस्तों, अब देख लेते हैं आज का हमारा दूसरा स्टॉक कौन सा था। दोस्तों, आज के लिए हमारा दूसरा स्टॉक था शोभा। आपको इसे बाय करने के लिए बोला था मैंने सात सौ बयालीस पर। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये ओपन ही हुआ था सात सौ बयालीस पर और उसके बाद तुरंत ही इसने बहुत ही तेज़ी के साथ सात सौ पैंतालीस तक का सफ़र तय किया। तो इसमें आपको पोजीशन बनाने का मौका नहीं मिला होगा। तो उम्मीद है कि इसे भी आप सभी लोगों ने सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेल किया होगा। मैंने इसे शॉर्ट सेल करने के लिए बोला था 733 पर और पहला टारगेट 730 का और दूसरा टारगेट बोला था 725 का। और आप जैसा कि स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इसने लो मारा छः सौ चौरानबे का। इस तरीके से इस स्टॉक ने भी अपने शॉर्ट सेल के पहले टारगेट को जो 730 था और दूसरा टारगेट 725, दोनों को बहुत ही अच्छे से अचीव किया और उसके बाद भी ये काफ़ी नीचे तक गया। तो उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने इसमें प्रॉफिट बुक किया होगा। जिसने भी इन दोनों में से किसी भी स्टॉक में ट्रेड डाली होगी, निश्चित तौर पर ही उसका प्रॉफिट हुआ होगा। और दोस्तों, इस स्टॉक से आपको एक चीज़ और आज सीखने को मिलेगी।
वो ये रूल है कि आपको मार्केट में 9:30 AM के बाद ही एंट्री लेनी है, यानी आपको ट्रेड डालनी है साढ़े नौ के आसपास या कोशिश करिए साढ़े नौ के बाद ही, ये अच्छा रहेगा। साढ़े नौ से पहले मार्केट में बहुत ही ज़्यादा फ्लक्चुएशन होता है तो वहाँ पर आप फंस सकते हैं, वहाँ पर बहुत ही अच्छे अच्छे लोग फंस जाते हैं। लेकिन अगर आप बिगनर हैं तो कभी भी साढ़े नौ से पहले ट्रेड मत डालिए, ट्रेड मत डालिए साढ़े नौ से पहले। इस चीज़ को आप अपने दिमाग में रख लीजिए। आपको कितना भी अच्छा मौका दिखाई दे रहा हो, ट्रेड मत डालिए साढ़े नौ से पहले। मार्केट में कुछ पक्का नहीं होता क्या सेंटीमेंट होगा, मार्केट बुलिश रहेगी या बियरिश रहेगी। तो साढ़े नौ से पहले ट्रेड मत डालिए और साढ़े नौ के बाद या साढ़े नौ के आसपास जब भी मौका मिले बाय पॉइंट पे पहुँचे स्टॉक, क्रॉस करे उसको, वैसे ही उसे बाय करिए और सेल पॉइंट पर जैसे ही पहुँचे क्रॉस करे, आप उसे सेल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कल के लिए हमारा कौन सा स्टॉक है जिसमें हम कल अपनी intraday की ट्रेड डालेंगे, यानी 21 तारीख के लिए intraday का कौन सा स्टॉक है। दोस्तों स्टॉक का नाम है Jswsteel। इसमें हम कई बार पहले भी ट्रेड डाल चुके हैं और हर बार हमें प्रॉफिट ही हुआ है। तो उम्मीद यही रहेगी कि कल भी इस स्टॉक में हमें अच्छा प्रॉफिट होगा। दोस्तों Jswsteel को आप बाय कर सकते हैं 633 पर, पहला टारगेट 637 का, दूसरा टारगेट 642 का। लेकिन अगर यही गिरना शुरू होता है तो इसे आप शॉर्ट सेल करेंगे 623 पर, पहला टारगेट 620 और दूसरा टारगेट 615। और दोस्तों एक बात को आपको और ध्यान में रखना है, इसमें जो मैंने आपको टारगेट वन बताया है, टारगेट टू बताया और इसके बाद आप टारगेट थ्री का यानी टारगेट थ्री का वेट कर सकते हैं। टारगेट थ्री यानी कि जब ये अपने टारगेट टू को अचीव कर ले तो आपको टारगेट टू को स्टॉप लॉस लगा देना है और उसके बाद आगे के लिए तीन से चार पॉइंट का वेट करना है। तीन से चार पॉइंट के लिए आगे के लिए आप वेट कर सकते हैं। यही आप शॉर्ट सेल में भी करेंगे। अगर टारगेट टू अचीव हो जाता है तो वहाँ पे आप टारगेट टू को स्टॉप लॉस में लगा देंगे और तीन से चार पॉइंट का वेट करेंगे, यानी और प्रॉफिट के लिए। आपको ये रूल तो पता ही होगा कि मिनिमम प्रॉफिट सबसे पहले बुक करना है, स्टॉप लॉस लगाना है हमें, और उसके बाद अगर टारगेट वन अच्छे वॉल्यूम के साथ ब्रेक होता है तो आप टारगेट वन को स्टॉप लॉस में लगाइए, टारगेट टू का वेट करिए। अगर उसके बाद टारगेट टू भी अच्छे वॉल्यूम के साथ अचीव होता है तो आप फिर उसके बाद टारगेट टू को जो है स्टॉप लॉस में लगा दीजिए और टारगेट थ्री के लिए यानी और तीन से चार पॉइंट का प्रॉफिट के लिए वेट करिए और जैसे ही मौका मिले प्रॉफिट लेकर मार्केट से बाहर हो जाइए।
दोस्तों, रूल्स नहीं भूलने हैं आपको। Rule number one, minimum profit. Rule number two, stop loss. Rule number three, आपको अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते रहना है, यानी टारगेट वन अचीव हुआ है तो टारगेट वन के बाद टारगेट टू को स्टॉप लॉस में लगाना है। ये स्टॉप लॉस ट्रेलिंग होता है। और उसके बाद आपको स्टॉप लॉस हिट होने पे या फिर टारगेट अचीव होने पे दोनों ही कंडीशन पे मार्केट छोड़कर बाहर चले जाना है। वेट नहीं करना है मार्केट में। कभी भी टारगेट अचीव होने के बाद या स्टॉप लॉस हिट होने के बाद मार्केट में मत बने रहिए। और दोस्तों, एक और रूल है, आपको रिवर्स ट्रेडिंग नहीं करनी है, यानी अगर लॉस हो तो लॉस लेकर बाहर जाइए, प्रॉफिट हो तो प्रॉफिट लेकर जाइए। आप इस चीज़ को दिमाग में रखिए, चाहे जितना बड़ा ट्रेडर हो, हर रोज़ प्रॉफिट नहीं कर सकता है। तो अगर आपकी किसी दिन लॉस भी होता है कोई बात नहीं, अगले दिन कवर कर लेंगे। यकीन मानिए मेरा, किसी दिन लॉस हो सकता है, लेकिन अगर आप रूल्स को फॉलो करेंगे और मिनिमम प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करेंगे तो यकीन मानिए आप महीने के अंत में या हफ्ते में जब भी आप जोड़ेंगे प्रॉफिट में ही रहेंगे। आपकी कैपिटल इंक्रीज़ होगी, डिक्रीज़ नहीं होगी, यानी कि आपका पैसा बढ़ेगा, धीमे धीमे करके बढ़ेगा, लेकिन बढ़ेगा ज़रूर। इस बात की मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कि महीने के अंत में आप प्रॉफिट में ही रहेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी इसी समय पर। लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें दोस्तों, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर दें। अगर किसी को डीमैट अकाउंट खुलवाना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने zerodha का लिंक दिया है, आप उसमें क्लिक करके अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं।